आज मैं आपको बताने जा रहा हूं हमारे फेस में जो पैट है इसको कैसे कम कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको good sleep मतलब at least six to seven also sleep is mandatory और जो fat content food से आपको average करना है जो पुराने जो वीडियो मैंने अपरूट कर चुका हूं मेरे चैनल पर उसको refer कीजिएगा तो आपको diet plan भी आपको idea लग जाए तो अभी मैं आपको तीन-चार exercises बता हूँगा तो एक बड़ देख ल सबसाब पहले वाला जो exercise है वह है मैं हवा यहां से फेल करूंगा और यहां से इस तरफ शेप्ट करूंगा मुटलब फ्रांसवार करूंगा लाइक दीस फिर यहां से यहां से यहां कम से करम 20 से 25 वार अपको हर दिं करना है चाहे आप मौनिंग में कर लीजिए दोपय को कर लीजिए लेकिन करेंगे तो रिजर्ट में आटोमेटिकली फॉलो जो second exercise है वह है जैसे हम बैलूं को फुलानी के लिए जो मूह का जो पोजिशन होता है और आपका मेडिल और इंड आपको 10-15 सेकंट के लिए बोल्ड करना है और कम से कम पास सेट 5 सेट्स आपको करना है रोज डेली करना है इसको तो रेजल्ट आपको दिखेगा इसमें 100 परसंट तो यह होगा आपको second exercise अब जो third exercise है वह होगा आपका यह दोनों फिंगर मैं मिडिल और इंडेक्स इसलिए बोल रहा हूं यह दो ही फिंगर इंपोर्टेंट है जो हमारे नर्वा सिस्टम से कनेक्टे होता है तो यह सारे exercise हम इस दोन फिंगर सही करेंगे यह आपके जो आइब्रूस है साइडों मैं इसको होल्ड करना है मतलब पूपर फॉर्स इस वर्सटाइम अंचन एवल हैता तो को गस्टा इसे पंगरनेगे यह दोढूर करेंगे वह दिए अम्हांखा यह यह दोओ इसको कनेल उपर और यह दो एक टोच्वारभी यह द्याज्ट arranged ऊडश़ कि है सब्सक्राइब 30-40 ताइम आपको रोज करना है यह होगा आपको थर्ड एक्सिसेज और जो फॉर्थ एक्सिसाइज है जैसे आम सेल्पी लेने के लिए अजकर लेडिस जो पाउट करते हैं वैसा आप कर सकते हैं तो उससे क्या होगा जो नुमारे जो यहाँ पे जो डबल ची लेडिस और यह तो यह वाले को यह पाउट पाउट के अग्या लेकिन जो लेडिस एक अची तरह पताए कि पाउट के बोशन क्या है तो यह वाले को जीशन में आपका जो फैन्टेंज है मतलब में इन्वाइब की जितना ज्यादा आप इसको बड़ करेंगे उतले ज्यादा आपके बोड़ी से पैट और यह क्या बोल रहूंग है फेस से पैट और निकल जाएगा और सबसे तब बेस्ट एक्सरसाइज जो है जो नेचरल है जो हम सुभे माउटवाश करने के बाद करते हैं गन्च के बाद एफसंग करते हैं तो इसे को करते हैं तो इसको इसनैजर लेसे हैं तो इसको कीजे आप देखना महीने डियर मेने के बाद आपको दिखने लगें तो नहीं बोलूँगा कि बिल्कुल जिसका मुह ऐसा है बिल्कुल यह इस तरीके से हो जाएगा मैं यह सब कभी महीं बोलता हूं लेकिन रेजल्स होरे आपको धिरे-धिरे महीने डियर मेने के बाद आपको दिखने नहीं तो फ्रेंस यह था आज का कंटेंट अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और कमेंट बक्स में कमेंट डाल और सबस्क्राब तो आप करेंगे तिल दन स्टे टीए उन फर अपकिन वीडियो थांक्स पर वोचिंगे